यह इनकी धान है देख सकते हैं अच्छी पकी हुई है और थोड़ी दिन में इसकी कटाई होने वाली है तो हमारा आप से निवेदन है कि धीरे धीरे करके रसाइन आप अपने खेश से छुड़ा सकते हैं कमाल क्लेम कमाल 505 का इस्तिमाल कर सकते हैं कमाल क्लेम एक भूमी नमस्कार साथियो स्वागत है आपका किर्शी परिवर्तन में और इस बार फिर हम आए हैं दाधपूर गाउं ओसो आत्रम आप देखी रहें सामने हैं इसी के पीछे संजीब नागर जी का खेते दाधपूर के निवासी हैं यह और पिछली बार भी हमने आपको इस खेत का विडियो दिखाया था और यह साड़े ती नेकड़ का रगबा है और इनोंने इसमें यूरिया डिएपी की मात्रा काफी कम कर दी हमने पिछली बार आपको बताया था पच्छीज किलो पुशत्त्तर किलो यूरिया और तीस किलो डियेपी इनोंने इस्तिमाल किया तो वही च्ड़का भी किया है के पच्पन 505 निपर का तो परिनाव आपके सामने है देख सकते हैं यह इनकी धान है देख सकते हैं अच्छी पकी हुई है और थोड़ी दिन में इसकी कटाई होने वाली है तो हमारा आपसे निवेदन है कि धीरे धीरे करके रासाइन आप अपने खेश से छोड़ा सकते हैं कमाल क्लेम कमाल 505 का इस्तमाल कर सकते हैं कमाल क्लेम एक भूमी सुधा रखे और 505 ग्रोथ प्रमोटर है जो भी जड़ों से संबंदित रोग होते हैं उससे निजात दिलाता है तो इनका इस्तमाल आप राशानिक खाट के साथ भी कर सकते हैं जे भी खाट के साथ भी कर सकते हैं यदि आप जे भी खेती करते हैं तो इनको गोवर के खाट या बर्मी कमपोश के साथ इस्तमाल कर सकते हैं यदि आप र चलकार पर रूपे इस्तमाल कर सकते हैं तो बजार से आपको कीटना सकते चलकाव की जरुवत नहीं पड़ेगी और राइसानिक खाट की मात्रा भी धीरे-धीरे खतम हो जाएगी और हमारी भूमी भी बड़ी तैजी से सुधार होगा तो आप यहां पर देख सकते हैं अधान साड़ेती निकला का रगभा है और यह पिछले तीन साल ले किया तो subscribe कर ले him like on your epoch कधान अपने खेतर से nuria डीए पी कीटना सकते चुत करें सुःटकर अपने में साहित अपराब करें और बेटन स्वाह कर अपको special video मिल सके दनेवाद साथ यूँ अगले हुआ हम फिर मिलेंगे किसी किसान के खेत में तब तक के लिए नमस्कार